नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का exam Guru tips and tricks में। तो दोस्तों आज का वीडियो है पार्ट 49 का। हम पूरे के पूरे 48 very very important parts complete कर चुके हैं, मतलब हम पूरे के पूरे 1100 क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 1101 से 1125 तक। तो टोटल 25 क्वेश्चंस करेंगे, जो कि क्वेश्चंस अच्छे हैं, आप देखेंगे और उसको आपको क्या करना है, जैसे ही आपके सामने क्वेश्चन आएगा वीडियो को पॉज करना है, खुद से उस क्वेश्चन को करना है और खुद से टाइमर लगाइए थर्टी टू फोर्टी सेकेंड का। उसके बाद फिर अगर नहीं बन रहा है तो कोई बात नहीं, मेरा तरीका देखिए, अगर तरीका सही लग रहा है उसको लिख लीजिए, अडॉप्ट कर लीजिए, बस ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आपसे बन जाएगा पेपर में। तो आइए बढ़ते हैं लगाने 25 को पार। तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, एक बंटन का मध्य 10 और मानक विचलन 5, विचरण गुणांक का मान क्या है? तो पहले भी किया है, क्या करना पड़ेगा, मानक विचलन डिवाइडेड बाय बंटन 10 मल्टीप्लाई बाय कितना हो गया 50 percentage. Option number. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, दो संख्याओं का मासा तेरह तेईस है तथा उनका लासा 1035 है, यदि उसमें से एक 207 है तो दूसरी x, तो x बटे 23। चलिए बहुत बढ़िया। सो, आपको पता है HCF into multiply by LCM is equal to multiply of the दो नंबर्स, तो one two seven one sorry two zero seven multiply by x, x की तो यहाँ इसको नीचे उतार दे तो twenty three multiply by one zero three five divided by two hundred seven. तो यहाँ देखिए ये गया 5 बार, ठीक है, और x की वैल्यू क्या आ गई 23 मल्टीप्लाई बाई 5। क्या पूछा है, x बटे 23, तो x बटे 23 क्या हो जाएगा 23 मल्टीप्लाई बाई 5 डिवाइडेड बाई 23 मतलब 5। ऑप्शन आंसर क्या हो जाएगा, option number C 5। Next question देख लेते हैं। सुनीला और शीला की आयु का अंतर 12 वर्ष है, यदि 9 वर्ष पहले बड़ी की आयु छोटी की आयु से 4 गुना थी तो उनकी वर्तमान आयु क्या है। देखिए 9 वर्ष पहले, 9 वर्ष पहले बड़ी की आयु, सपोज ये बड़ी है और ये छोटी है, ठीक है, बड़ी की आयु छोटी की आयु की कितनी थी, 4 गुनी 1 थी। किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है। अब एक मुझे बात बताओ, यहाँ क्या बोला है, सुनील, सुनीला और शीला की आयु का अंतर क्या है, 12 है। 12 साल पहले, चार, 9 साल पहले जो अंतर रहेगा वो अभी भी वही अंतर रहेगा। मतलब देखो यहाँ पे कितने का अंतर दिख रहा है, 3 का। 3 का मतलब क्या है, ये 12 का मतलब 1 का वैल्यू 4 है, मतलब किसका पूछ रहा है, वर्तमान आयु, उनकी वर्तमान कोई भी एक निकाल लो। तो अभी क्या हो गया, चार चार सोलह, और अभी आने के लिए प्लस 9 भी करना पड़ेगा क्योंकि ये माइनस नाइन, नौ वर्ष पुराना है कहानी है, ठीक है, 9 वर्ष पहले की कहानी है। कितना हो गया 25। कौन से ऑप्शन में 25 है, दूसरे वाले में एक ही, ऑप्शन नंबर सी लगाओ, आंसर पाओ। अदरवाइज यहाँ पे ऐसे भी कर सकते हो, यहाँ पे ये जोड़ दो, ये आ जाएगा क्या, चार प्लस नौ तेरह, ठीक है, तेरह और पच्चीस, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। X square minus four x plus one is equal to zero, तो x cube plus one by x cube divided by x square plus one by x square का मान ज्ञात करें। तो देखो इस क्वेश्चन में आपको कुछ चीजें ट्रांसफॉर्म करनी पड़ेंगी। तो ये जो आपका इक्वेशन दिया गया है, आओ इसको थोड़ा सा ट्रांसफॉर्म करते हैं। तो एक्स स्क्वायर प्लस वन उस तरफ हम भेज देते हैं फोर एक्स को, भेज दिया, पॉजिटिव हो गया। अब हम पूरे इक्वेशन को डिवाइड बाय एक्स कर देते हैं, तो x plus one by x is equal to four, no issues. Okay, now हम लोग क्या करते हैं, हम दोनों तरफ क्या करते हैं, स्क्वायरिंग बोथ द साइड. तो क्या हो जाएगा, x square plus a square plus b square मतलब one by x square plus two a b, मतलब टू, ये तो ये दोनों होंगे तो मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई वन हो जाएगा, और ये हो जाएगा किसके बराबर, स्क्वायर सोलह के बराबर। So x square plus one by x square is equal to चौदह। ये रख लो ए इक्वेशन, ये रख लो बी इक्वेशन, ठीक है, ये काम आएंगे बाद में। अच्छा, अब देखो नीचे वाला जो मामला था, नीचे वाले मामले का तो आंसर मेरे पास है चौदह। अब आपको एक फॉर्मूला पता है कि x cube plus one by x cube मतलब a cube plus b cube का फॉर्मूला क्या होता है बताइए। A cube plus b cube का ए प्लस बी और ब्रैकेट में a square plus b square minus a b, बस वही लगाना है। तो आइए देख लेते हैं। तो x cube plus one by x, sorry x square plus one by x square minus x into one by x, right. तो आओ देखते हैं क्या हुआ। यहां पर ये जो मामला है ये निकल के आ गया मेरे पास। आओ अब यहां पर बस पुट कर देते हैं, बस यहां पर पुट करते हैं तो यहां इधर पे लगाते हैं, तो क्या हो जाएगा x square plus one upon x square minus x into, ये तो वन ही हो जाएगा, और डिवाइडेड बाय नीचे, नीचे की वैल्यू कितनी है चौदह। अच्छा यहाँ चौदह है तो यहाँ पर भी क्या होगी चौदह होगी, तो हम्म, सही है ना। अरे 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 एक चीज तो छूट ही गया, यहां पर एक्स इंटू वाई होता है वो तो लिखे ही नहीं। हम्म, ये चीज छूट गया। क्या होता है a cube plus b cube का, ए प्लस बी और ब्रैकेट में ये लिखी हुई कहानी, ये छूट गया था। चलिए वही देख रहा हूँ कुछ छूट गया है। चलिए, और यहां पर मैं x plus one by x के जगह मैं क्या लिख सकता हूँ चार, यहां पर मैं चार लिख सकता हूं। अच्छा अब यहां पर मैं वैल्यू पुट करना चालू कर देता हूं, इसकी जगह क्या पुट करूंगा चौदह, चौदह माइनस वन, ठीक है। तो टोटल क्या आ गया चौदह माइनस वन तेरह मल्टीप्लाई बाई चार डिवाइडेड बाई चौदह, मतलब ये गया दो बटे सात, मतलब छब्बीस बटे सात मेरा राइट आंसर आ गया। ऑप्शन है option number A, right. Transform वाला चीज था बस ये, और a cube plus b cube का फॉर्मूला जानना चाह रहे थे, बस हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
मयंक एक वस्तु की बिक्री कीमत दुगनी कर देता है तो लाभ चार गुना हो जाता है। मूल लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए विक्रम की कीमत बढ़ने से पहले की। ओके, अंडरस्टूड। तो देखो सपोज आ, उसने सबसे पहले जब सेल किया था, दुगने से पहले जब उसने सेल किया था, ठीक है, उसने जब वो विक्रय किया था, वो सपोज फर्स्ट सेलिंग प्राइस जो है सपोज एक्स थी, लेकिन उसने क्या किया, उसको दुगना जब करने लगा, मतलब second time second selling price उसने जब दुगना किया तो उसको क्या हुआ, चार गुना का क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया। चार गुना का क्या हुआ, प्रॉफिट हो गया। आओ इस इक्वेशन को बस जमा देते हो जाएगा। तो तो x माइनस उसका जो कॉस्ट प्राइस था इसका चार गुना किसके बराबर होगा, बाद वाले के बराबर। किसी को कोई तो दिक्कत नहीं है ना, बाद वाले के बराबर, भाई वही दिया हुआ है क्वेश्चन में, है ना। तो सीपी निकाल लो, तो सीपी क्या हो जाएगा, two x by three, two x by three. अब क्या पूछ रहा है, मूल लाभ प्रतिशत, मूल वाला मतलब ये वाला मूल लाभ प्रतिशत मतलब x minus two x by three और किससे, सीपी से, तो टू एक्स बाई थ्री से और मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। अच्छा, अगर बोलता मूल ना बोल के बाद वाले का लाभ प्रतिशत बताओ, मतलब ये चार गुने वाले का, सो मुझे two x minus two x by three करना पड़ता। Understood, you are getting my point. तो इसको काटा पीटी करोगे, you will get your answer fifty percent, option number A, right. Next question देख लेते हैं। रितेश ने एक पुरानी बाइक खरीदी जिसमें तीन मालिकों के माध्यम से गुजरने के बाद बाइक का मूल्य पचास परसेंट बढ़ जाता है। यदि पहले और दूसरे मालिक की क्रमशः दस परसेंट और तीस परसेंट लाभ मिलता है तो तीसरे मालिक द्वारा अर्जित लाभ ज्ञात करिए। चलिए, सपोज पहले उसकी कीमत थी सौ, जब तीन मालिकों दो मालिकों के द्वारा गुजारा गया तो वो क्या हो गया, पचास परसेंट बढ़ गया, मतलब वो हो गया कितना, डेढ़ सौ। अंडरस्टूड। अब देखो, पहले और दूसरे मालिकों को क्रमशः दस परसेंट और तीस परसेंट का लाभ मिलता है। तो पहला मालिक जब उसको बेचेगा, मतलब पहले मालिक के पास जब वो आएगा तो क्या हो जाएगा, दस परसेंट प्रॉफिट, मतलब एक सौ दस। नहीं, पहला मालिक जब बेचेगा, पहला मालिक जब बेचेगा दस परसेंट के प्रॉफिट पे तो कितना मिलेगा उसको, एक सौ दस। फिर जब ये दूसरे बार बेचेगा, मतलब विद द सेकंड मालिक तीस परसेंट पर, तो उसको कितने में आएगा बताइए, इसका तीस परसेंट मतलब थर्टी थ्री और जोड़ दूं, मतलब ये क्या हो जाएगा वन फोर्टी थ्री, वन फोर्टी थ्री। अब बस मुझे निकालना है वन फोर्टी थ्री कितना बढ़ाऊं कि कितना हो जाए, डेढ़ सौ हो जाए। तो देखो तो कितना हो बढ़ेगा ये सात, सात डिवाइडेड बाई चौदह, वन फोर थ्री, अभी देखो वन फोर्टी थ्री का दस परसेंट कितना होता है, चौदह पॉइंट समथिंग समथिंग, इसका मतलब पांच परसेंट क्या होगा, सेवन पॉइंट समथिंग समथिंग, लेकिन मुझे बस सेवन तक ही पहुंचना, मतलब पांच से जस्ट थोड़ा सा नीचे, पांच से जस्ट थोड़ा सा नीचे, बस एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सी लगा दो, आंसर हो गया। बस सोचा, सिर्फ सोचा, कुछ करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ थिंक करना है ब्रॉडली। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यदि एक त्रिभुज के कोणों का अनुपात two is to three is to seven है तो सबसे बड़े कोण और सबसे छोटे कोण का योग का सबसे छोटे कोण से अनुपात, तो सबसे बड़े कोण और सबसे छोटे कोण, सबसे बड़ा और सबसे छोटा मतलब दो प्लस सात नौ इस टू किसके साथ पूछ रहा है, सबसे छोटे के साथ, तो nine is to two, option number. मैंने आपको बताया था जब भी रेशियो में हो तो आप ऐसे सम कर सकते हो। नेक्स्ट बढ़ते हैं। मूलधन की गणना करें यदि एक धनराशि साधारण ब्याज के दर से चार वर्ष में बारह सौ रुपए और सात वर्ष में पंद्रह सौ रुपए हो जाती है तो, तो देखो चार वर्ष में बारह सौ और सात वर्ष में पंद्रह सौ, मतलब देखो सात और चार वर्ष का डिफरेंस कितना, तीन वर्ष, तीन वर्ष में एक्चुअल में अमाउंट कितना बढ़ा देखो तो तीन सौ बढ़ा, मतलब एक वर्ष में क्या बढ़ा, साधारण ब्याज वाला केस है ना, एक वर्ष में कितना बढ़ा, सौ बढ़ा, इसका मतलब चार वर्ष के बाद मिल रहा है कितना, बारह सौ। अगर मैं चार सौ माइनस कर दूं, मतलब एक वर्ष में एक सौ, चार वर्ष मतलब तो मूलधन मेरे पास मिल जाएगा कि नहीं, मूलधन, तो बारह सौ माइनस चार सौ कितना हो जाएगा, आठ सौ। ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number A. Next question देख लेते हैं दोस्तों। ये वाला जो क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन मैं आपको आ, बाद में कभी कराऊंगा, राइट, ओके। ये वाला देख लो। एक्चुअली क्या है कि एक फुटबॉल प्रतियोगिता हुआ हुआ है, उसका परिणाम यहाँ पे दर्शाया गया, कुछ जगह वेकेंट दिए गए हैं और फिर यहाँ बोला गया है कि मैच जो है वो राउंड रॉबिन तरीके से हुआ। मतलब ये होता है कि हर बंदा एक दूसरे के खिलाफ एक बार बस मैच खेलेगा, मतलब दिल्ली एक बार बस मुंबई के साथ खेलेगी और दिल्ली एक बार चेन्नई के साथ खेलेगी, चेन्नई एक बार मुंबई के साथ खेलेगी, चेन्नई एक बार दिल्ली के साथ खेलेगी, मुंबई एक बार चेन्नई के साथ खेलेगी और मुंबई एक बार दिल्ली के साथ खेलेगी। अंडरस्टूड? तो वही कहानी है। तो उसके ना कुछ कुछ ये दिए गए हैं, तो सारणी में कुछ आंकड़े नहीं दिए गए, उसको फिलअप करना है। तो चेन्नई ने कितने गोल किए, ठीक है, तो देखो यहां पर दिखा गया चेन्नई ने गोल खाए गोल किए, कितने गोल किए, ऑप्शन नंबर बी सात गोल किए। दोस्तों ये वाला जो क्वेश्चन है इसको भी मैं आपको बाद में कराऊंगा, ठीक है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। एक स्तंभ की छाया की परछाई 24 मीटर कम हो जाती है जब सूर्य का उन्नयन कोण 30 से 60 डिग्री हो जाता है, स्तंभ की लंबाई। चलिए बहुत बढ़िया, ऐसा क्वेश्चन हमने किया है कि नहीं किया है बताइए। सपोज ये था 30 डिग्री और ये था, सपोज ये था 30 डिग्री और ये था कितना, नहीं ये था 60 डिग्री, ये था 30 डिग्री। तो क्या बोल रहा है, जब 30 से 60 होगा, जब 30 से 60 होगा तो 24 मीटर की लंबाई कम हो जाएगी, इसका मतलब 24 मीटर। तो ये बताया गया है, आपको पता है जब भी 30 और 60 हो, मैंने क्या सिखाया था, 30 और 60 हो तो ये हो जाएगा क्या 1, ये हो जाएगा 2, ये हो जाएगा क्या रूट टू। आपको याद है कि नहीं है बताइए, होगा कि नहीं होगा? नहीं होगा, ये नहीं पता तो कोई बात नहीं, मैं बता देता हूं। 60 मतलब क्या होता है, यहां रूट थ्री, यहां 60 मतलब देखो इस फिगर को वापस से बनाते हैं और पता करते हैं कैसे 1 2 मैंने लिखा हुआ है, वैसे याद कर लेना। देखो यहाँ 60 है, 60 है, इसका मतलब यहाँ 1, यहाँ रूट थ्री। अगर यहाँ 30 है इसका मतलब यहाँ 1, यहाँ 1, मतलब एक का वैल्यू ये, यहाँ रूट थ्री होना चाहिए था 30 के हिसाब से, लेकिन एक का वैल्यू अगर रूट थ्री होगा तो रूट थ्री का वैल्यू क्या होगा, 3 होगा। अगर पूरे का वैल्यू 3 है तो इतने का सिर्फ क्या है 1 है, तो ये क्या हो जाएगा 2 हो जाएगा। तो बस याद हो गया 1 2 रूट टू, तो one two sorry one two root three होगा, sorry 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 one two root three, one two root three, one two root three, याद रखना 30 और 60 के केस में वन टू रूट थ्री। तो देखो 2 की वैल्यू क्या दी हुई है, 24 दी गई है, तो एक की वैल्यू कितनी होगी, 12 होगी। अगर एक की वैल्यू 12 होगी तो इसकी वैल्यू पूछी है, है ना, स्तंभ की लंबाई, तो क्या हो जाएगी बताइए, बारह root three, option number understood. Next question देख लेते हैं। अंकित कीमत पर 40% छूट देने पर जैकेट 20% लाभ पर 600 रुपए में बिका। यदि अं, यदि अंकित पर बेचा जाता तो प्रतिशत लाभ क्या होता? चलो सपोज वो था कितने का, 1000 का। देखो 1000 की सेटिंग में तो हो ही गया, 40% का छूट मतलब 400 की छूट कितने में बिक रहा है, 600 में। क्वेश्चन में 600 बोला ही है। चलो अच्छी बात है, तो 600 में बेच रहा है तो उसको क्या हो रहा है, 20% का लाभ हो रहा है, मतलब ये किसके बराबर है, 120 की वैल्यू है, तो 100 की वैल्यू तो उसकी सीपी हो जाएगी, कॉस्ट प्राइस हो जाएगी। तो कॉस्ट प्राइस क्या हो जाएगी, सीपी क्या हो जाएगी, 600 बटे 120 मल्टीप्लाई बाई 100, ठीक है, तो ये हो गया 500, सीपी हो गई 500, सीपी हो गई 500, ये हो गया कॉस्ट प्राइस, ये हो गया मार्क्ड प्राइस अंकित मूल्य, और ये उसने सेलिंग प्राइस सेल किया था। तो अभी क्या बोल रहा है कि यदि यह अंकित पर बेचा जाता तो प्रतिशत लाभ, देखो अंकित पर बेचा होता तो कितने का लाभ होता, 500 का, किस पर, 500 पर ही मल्टीप्लाई बाय 100, तो उसको कितने का प्रॉफिट होता है इस केस में, 100% का, option number C, right. Okay, next question की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक बस कुछ दूरी एक निश्चित गति से तय करती है, यदि यह व्यक्ति, यदि एक व्यक्ति उस दूरी का एक तिहाई भाग तिगुनी समय लेता है, समझ गए, एक तिहाई भाग तीन गुना समय ज्यादा ले रहा है, तीन गुना ज्यादा समय, समय ले रहा है, ठीक है। तो व्यक्ति की गति बस की गति का अनुपात। अच्छा, आपको क्या पता है, एक आपको क्या पता है, जो टाइमिंग है, timing is inversely proportional to the speed, क्योंकि speed is equal to distance upon time. अगर वो तीन गुना ज्यादा समय ले रहा है एक तिहाई के लिए, तो इसका मतलब गति का अनुपात क्या हो जाएगा बताइए। अगर बस एक लूं तो एक तिहाई का तीन गुना मतलब पूरे का क्या नौ गुना, तो क्या हो जाएगा व्यक्ति की गति और बस की गति, तो वन इज टू नाइन हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? समझ में आया? सिर्फ सोचना था, वन इज टू नाइन, कोई सॉल्व करने की कुछ जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सेकंड, बस का पूछा है कि आदमी का पूछा है? तो व्यक्ति की गति का बस की गति से अनुपात, हाँ ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तीन जॉगर्स एक्स से वाई तक दौड़ने में उनकी गति ये दी गई है दस इस टू तीन इस टू बीस के अनुपात में इन जॉगर्स के गंतव्य तक पहुंचने का समय। चलो तो क्या गति का इनवर्स क्या होता है? समय, तो बस इनवर्स कर दूं, रेशियो पूछ रहा है वन इस टू थ्री और वन इस टू ट्वेंटी। चलो ये एलसीएम हो गया इनका साठ, ये हो गया छह, ये हो गया बीस और ये हो गया कितना दो। क्या ये ऑप्शन में सिक्स इस टू ट्वेंटी, एक सेकेंड, दो नहीं सॉरी तीन, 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 सॉरी सॉरी तीन। क्या ये ऑप्शन में six is to twenty is to three, six, six is to twenty is to three, हाँ ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पी एक काम का काम को एक्स दिनों में कर सकता है। चलिए, उसने पूरे काम का एक बटे छह भाग को समाप्त किया और क्यू ने अकेला बाकी काम को पंद्रह दिनों में समाप्त किया। यदि वह एक साथ मिलकर पैंतालीस बटे आठ दिनों में पूरे काम का आधा भाग अच्छा समाप्त कर सकते हैं तो एक समान ज्ञात कीजिए। चलिए तो देखो, पी ने एक काम को एक्स दिनों में किया, अभी सस्पेंस है कितने दिनों में किया निकालना पड़ेगा। उसने पूरा काम का एक बटे छह भाग समाप्त किया और फिर क्यू ने बाकी काम को पंद्रह दिनों में किया। तो बाकी भाई एक बटे छह काम कर चुके हो, बाकी क्या बचा है पांच बटे छह भाग। तो क्यू ने पांच बटे छह भाग कितने दिनों में किया, पंद्रह दिनों में किया। तो वो टोटल काम कितने दिनों में करेगा? देखो तो पांच की वैल्यू अगर पंद्रह होगी तो छह की वैल्यू अठारह होगी, मतलब क्यू जो है अठारह दिनों में पूरा काम को कर सकता है। ठीक है, अंडरस्टूड। अब बोल रहा है यदि वह एक साथ मिलकर पैंतालीस बटे आठ दिनों में पूरे काम का आधा करे, अच्छा पूरे काम का क्या करे, आधा करे, आ, तो आधा कर सकते हैं तो x का मान। तो देखो आ, जो है वो दोनों मिलके p plus Q पैंतालीस बटे आठ, अभी ले लो पैंतालीस बटे आठ, ठीक है, रुकना भी, रुकना समझना, इनकी एलसीएम ले लो, नब्बे एलसीएम ले लूं, ठीक है, ये हो गया पांच। परंतु आप मुझे ये बात बताओ कि पैंतालीस बटे आठ जो है उसने आधा काम किया, मतलब आधा काम किया, मतलब ये नब्बे अगर ले लूं इसका आधा क्या हो जाएगा, इसका आधा हो जाएगा पैंतालीस, मतलब उसने पैंतालीस काम पैंतालीस बटे आठ से किया तो टाइम कितना लगेगा आठ, टाइम कितना लगे, सॉरी टाइम बोल रहा हूं, एफिशिएंसी क्या होगी आठ। समझ गए ना, समझ गए ना। तो देखो अगर ये होगा पांच तो ये हो जाएगा तीन, तो क्या बोल रहा है, आधा भाग समाप्त किया तो x का मान, x का मान p, तो p का ही पूछ रहा है कितने दिनों में कर सकता है, तो नाइन्टी बटे तीन मतलब thirty days, option number understood. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ए एक काम को दो बटे पांच भाग, ए एक काम को दो, ए एक काम का होगा दो बटे पांच भाग एक दिनों में पूरा कर सकता है। इसके बाद वह बी को बुलाता है और वह एक साथ मिलकर छह दिनों में शेष काम को समाप्त कर सकते हैं। यदि बी अकेला एक सौ बटे छह दिन लेता है तो एक्स की मान ज्ञात करिए। चलिए बहुत बढ़िया, दो बटे पांच भाग किसने काम किया, ए ने काम किया, ठीक है, एक्स दिनों में। उसके बाद बी को बुलाकर वे दोनों साथ मिलकर छह दिनों में। आप मुझे एक बात बताओ, तीन बटे पांच काम तो बच गया था, यहां पर दो बटे पांच कर लिया है तो तीन बटे पांच तो बच गया था, वो उसने दोनों ने मिलके वो काम कितने दिनों में कंप्लीट किया, छह दिनों में। मतलब तीन की वैल्यू अगर छह हुई तो टोटल काम वो दो लोग मिलकर, मतलब ए प्लस बी मिलकर कितने दिनों में कर सकते हैं, दस दिनों में। और बी अकेला कितना समय ले रहा है, हंड्रेड बटे सिक्स। एलसीएम ले लो, एफिशिएंसी निकाल लेते हैं, एलसीएम हो जाएगा कितना, सौ। फ्रैक्शन में ऊपर ऊपर का एलसीएम, नीचे नीचे का क्या एचसीएफ, तो ये क्या हो जाएगा दस और ये क्या हो जाएगा छह। किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है? तो अगर ये दस हो गया तो ये छह हो गया, इसका वैल्यू छह है तो ये क्या हो जाएगा चार। इसका मतलब बी ए जो है टोटल काम कितने दिनों में करेगा, तो कितने दिनों में करेगा पच्चीस में। परंतु क्या पूछा है, एक्स का मान, एक्स क्या है दो बटे पांच भाग एक्स दिनों में पूरा कर सकता है। टोटल काम अगर पच्चीस दिनों में, टोटल काम पांच है, पच्चीस दिनों में कर सकता है, तो दो भाग कितने दिनों में करेगा, दस दिनों में। ऑप्शन नंबर राइट। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे बड़े संभावित लंबाई ज्ञात कीजिए, दो मीटर seventy six centimetre, पांच metre, fifty two centimetre, eleven metre, ninety six centimetre की लंबाई को पूरा पूरा मापने के लिए उपयोग में लाया जा सकता है। तो क्या करना है, एचसीएफ निकालना। अब एक काम करते हैं, सेंटीमीटर में बदल दो सभी को एक ही यूनिट में, तो सुविधा होगी। तो दो सौ टू सेवेंटी सिक्स हो गया, टू सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर। दूसरे की कहानी क्या है, फाइव हंड्रेड फिफ्टी टू सेंटीमीटर, और तीसरे वाले की कहानी क्या है, वन वन नाइन सिक्स सेंटीमीटर। अब इनके बीच में एचसीएफ निकालना है तो डिफरेंस देख लेते हैं, ये कितना डिफरेंस आ रहा है, टू सेवेंटी सिक्स, ओके। अच्छा क्या टू सेवेंटी सिक्स, ये कितना डिफरेंस आ रहा है, आ, ये कितना डिफरेंस आ रहा है देखे तो, आ, ये गया कितना, चार, हाँ ठीक है चार, और यहाँ आया क्या चार, और यहाँ आया क्या आ, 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 सही आ रहा है ना छः, हाँ सिक्स फोर फोर। तो टू सेवेंटी सिक्स से क्या ये जाता है, जाता है, क्या ये जाता है, जाता है, मल्टीप्लाई बाई टू ना, छः छः बारह, क्या ये जाता है, आ, नहीं जाएगा। इसका आधा करो तो इसका 92, एक तिहाई करो, एक तिहाई, एक तिहाई, तो 92, 92 क्या जाता है, हम्म जाएगा ही बिल्कुल, ये भी जाएगा बिल्कुल, ये जाएगा क्या 92 से 92, 8, 8 और 18 मतलब 27, बिल्कुल चला गया, 276 बिल्कुल चला गया। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर, मतलब you have to only find out the HCF of, understood. Next question, पंद्रह हजार रुपए की धनराशि एक वर्ष में ब्याज की एक निश्चित दर से पंद्रह हजार नौ सौ रुपए हो जाती है, ब्याज का दर ज्ञात करिए। चलो कितने की बढ़ोतरी हुई, नौ सौ की, किस पर, पंद्रह हजार पर, बस यही निकालना था, हो गया आंसर। ये ये गया, ये ये गया, कितने जा, सिक्स जा, six percent, option number. Next, यदि x square plus one by x square पांच है तो x to the power four plus one by x to the power four क्या है, आपको पता है स्क्वायर से अगर टू द पावर फोर जाना है तो क्या होगा, जो भी आपको एक फॉर्मूला पता है कि नहीं पता है, वन बाई एक्स स्क्वायर अगर के है तो x का to the power four plus one upon x to the power four क्या होता है, के का स्क्वायर माइनस टू। तो यहाँ क्या है, के की वैल्यू है पांच, तो क्या होगा, पांच का स्क्वायर पच्चीस माइनस दो, तेईस आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। जब तीन टू दी पावर दस को सात से विभाजित किया जाता है तो शेष ज्ञात करिए। तो सबसे पहले मैं देख लेता हूं, इसको मैं डिवाइड बाय फोर करना है, तरीका ये है, फोर करते हैं तो कितना आठ बार जाएगा, दो बच जाएगा, तो थ्री टू दी पावर दो मतलब नौ, नौ बटे सात मतलब दो, समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसा क्यों किया ना, हम यूनिट प्लेस ढूंढ रहे थे, हमने यूनिट प्लेस ढूंढा कि थ्री टू द पावर टेन करेंगे तो यूनिट प्लस क्या प्लेस में क्या आएगा, नाइन आएगा, सात से डिवाइड करेंगे तो ऑब्वियसली दो बचेगा ना, समझ गए। अच्छा 45 परिमापों का औसत दिया हुआ है 23, तो 45 मल्टीप्लाई बाई 23, और उसमें से पहले 22 का औसत दिया हुआ है 18 और फिर अंतिम 22 का दिया हुआ है 21। तो भैया बस मल्टीप्लाई करो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके प्लस करके सम करके जो डिफरेंस आए वो कर दो, तो ये क्या हो जाएगा 1035, ये क्या हो जाएगा 396 और ये क्या हो जाएगा 462। इन दोनों को प्लस करो, इससे माइनस करो, आंसर आ जाएगा 177, ऑप्शन नंबर। नेक्स्ट, निम्नलिखित बहुपद में x is equal to चार है तो px तथा qx का अनुपात ज्ञात करना है। px ये है, qx ये है, इन दोनों का अनुपात निकालना है। सिर्फ चार के यहाँ पे वैल्यू पुट करनी है x की जगह पे। तो ये क्या हो गया, छह, छह का स्क्वायर छत्तीस मल्टीप्लाई बाई छह चार पांच पांच का पच्चीस इस टू, ये क्या हो गया पांच पांच वन ट्वेंटी फाइव क्यूब है, मल्टीप्लाई बाई टू प्लस एक्स छह, छह का क्यूब दो सौ सोलह, ओके, और मल्टीप्लाई बाई ये तो एक हो गया। चलो ये क्या हुआ, ये गया कितने बार, छः, छह बार और छह बार, हाँ ये गया पांच बार, तो क्या आ गया वन इस टू थर्टी, मतलब वन बाई तीस, ऑप्शन नंबर वन बाई तीस, option number B. Next question देख लेते हैं। एक वितरण का मध्य क्या है चौबीस, मानक विचलन क्या है आठ है और विचरण गुणांक पूछ रहा है, तो आठ बटे चौबीस मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड मतलब एक बटे तीन, एक बटे तीन मतलब thirty three point three three. Next, कितने समय में धनराशि 25% साधारण ब्याज के दर से स्वयं की सात बटे छह हो जाएगी? आइए अच्छा क्वेश्चन है, एक काम करते हैं, इसको हम लोग जो है थोड़ा सा अच्छे वे में करते हैं, ठीक है, शॉर्ट में नहीं करेंगे। चलो देखो, कितने समय में एक धनराशि 25% साधारण ब्याज की दर से स्वयं की सात बटे छह हो जाएगी। धनराशि मतलब प्रिंसिपल, सपोज मैं प्रिंसिपल ले लूं सौ, सपोज मैं प्रिंसिपल ले लूं सौ, धनराशि में ले लूं सौ, तो मुझे अमाउंट बताओ 25% के रेट पे सेवन बाई सिक्स हो जाएगी, तो अमाउंट कितनी हो जाएगी, अमाउंट कितनी हो जाएगी? देखो सात बटे छह हो गई, मतलब क्या हो गया सात सौ बटे छह, इसके हिसाब से सौ अगर लिया मैंने, है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है, सात सौ बटे छह हो गया, अमाउंट हो गया। अब मुझे एक बात बताओ कि यहां से लेके मैं यहां तक पहुंच गया तो इंटरेस्ट में मुझे कितना मिला, मुझे ब्याज के रूप में क्या मिला, तो interest will be equal to कितना, सात सौ बटे छह माइनस सौ, इतना ही तो मुझे इंटरेस्ट मिला, कितना सौ बटे छह मुझे इंटरेस्ट के रूप में मिला। अब आपको एक फॉर्मूला पता है क्या, आपको एक फॉर्मूला पता है कि S I is equal to मतलब Simple interest is equal to P R T multiply by divided by hundred. ये फॉर्मूला पता है कि नहीं पता? टाइम के बारे में पूछ रहा है। So time is equal to क्या होगा? S I multiply by hundred और divided by P into R. P principal है, रेट टाइम है, बस हो गया। So time is equal to S I कितना दिया हुआ है, इंटरेस्ट कितना दिया हुआ है, सौ बटे छः multiply by hundred divided by principal मैंने लिया हुआ है सौ और रेट क्या दिया हुआ है पच्चीस परसेंट। तो बस काटा पीटी करो तो कितना आ जाएगा चार बटे छः। परंतु चार बटे छः क्या है? चार बटे छः तो वर्ष है, मुझे क्या इनका महीने में निकालना है, तो चार बटे छः मल्टीप्लाई बाई बारह, दो से दो गया, कितना आ गया eight months, option number right. तो दोस्तों ये था 25 क्वेश्चन। आई होप सारे क्वेश्चन क्लियर हो गए होंगे, राइट। वो दो क्वेश्चन है, वो दो क्वेश्चन मैं आपको किसी दूसरे वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। तो ये थे क्वेश्चंस, इसका पीडीएफ चाहिए हो तो कहां मिलेगा? टेलीग्राम ग्रुप में, उसकी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, ठीक है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, इसी के साथ साथ चैनल में अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलिए, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a nice day.